Bihar में जातीय सर्वे कराया गया, उसकी रिपोर्ट भी जारी कर दी गई, जिसमें मुसलमानों की संख्या करीब साढ़े सत्रह प्रतिशत बताई गई है, यादवों की संख्या चौदह दशमलव दो पाँच यानी सवा चौदह प्रतिशत बताई गई है और दलितों की जो आबादी है bihar में वो लगभग साढ़े उन्नीस प्रतिशत है। अब इसके बाद bihar की दो बड़ी राजनीतिक पार्टियां यानी बीजेपी और JDU जो है वो अब चाह रही हैं कि कैसे इस वोट बैंक पर मतलब पकड़ बनाया जाए, कैसे इस वोट बैंक को साधा जाए। Dalit वोट बैंक के ऊपर खासा नजर nitish kumar का बना हुआ है। हालांकि देखिए पूर्व में भी वो इस पर काफी सोशल इंजीनियरिंग कर चुके हैं, Dalit महादलित को तोड़ चुके हैं। इसमें पासवान वर्ग को वो Dalit में रखते हैं और मांझी, ये उदाहरण के तौर पे हम कह रहे हैं, मांझी को महादलित में डाल देते हैं। लेकिन जातीय गणना की रिपोर्ट के बाद bihar सरकार काफी अलर्ट है, यानी nitish kumar खुद अब चाह रहे हैं कि जो 20 प्रतिशत के आसपास bihar के Dalit हैं वो 2024 के लोकसभा चुनाव में और आगामी विधानसभा चुनाव में, चाहे वो जब हो 2025 के नवंबर में हो या समय से पहले हो, उसमें Dalit तबका जो है वो nitish kumar के साथ रहे। अब इसके लिए अब हालांकि देखिए बीजेपी जो है वो भी MY समीकरण को साधने का प्रयास कर रही है। सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा आपको, आप अचंभित होंगे, लेकिन ये बात जमीन पर सतत सही है कि बीजेपी चाह रही है कि कैसे मुस्लिम और यादव वोट बैंक जो है, जो आज आरजेडी के खेमे के साथ है, उसमें सेंध लगाया जाए, उसे तोड़ा जाए और अपने पक्ष में किया जाए। इस वीडियो में हम विस्तार में आपको बताएंगे कि किस तरीके से भीम संसद JDU के तरफ से ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, आयोजित किया जा रहा है और मुस्लिम यादव संसद भाजपा आयोजित करने जा रही है। जी हाँ, देखिए ashok chaudhary जो हैं उनको इसका नेतृत्व दिया गया है, nitish kumar के काफी करीबी नेता हैं और खुद Dalit समाज से आते हैं। उनको भीम संसद आयोजित करने का पूरा जिम्मेदारी दिया गया। हालांकि पहले जो तारीख है वो 5 नवंबर तय की गई कि 5 नवंबर को पटना के वेटनरी ग्राउंड में एक भीम संसद लगेगा। इसमें राज्य भर से बड़ी संख्या में जो Dalit हैं वो पहुंचेंगे, Dalit के नेता भी पहुंचेंगे और bihar में एक संदेश देना चाहेगी JDU कि दलितों के सच्चे हितैषी जो हैं वो nitish kumar ही हैं। और यही कारण था कि उन्होंने दलितों को महादलित में तोड़ा और जिनके पास कम संसाधन थे, कम रिसोर्स थे, कम अप्रोच था, उनको अधिक से अधिक संसाधन पहुंचाने का काम nitish kumar किए हैं। अब देखिए Dalit वर्ग के 20 प्रतिशत वोट को साधने के लिए भीम संसद nitish kumar के रणनीति का हिस्सा माना जा रहा है। यह दिगर है कि भवन निर्माण मंत्री ashok chaudhary जो खुद Dalit समाज से आते हैं वो कहते हैं कि भीम संसद का मकसद जो है वो कोई राजनीति के लिए नहीं है। ये बात ashok chaudhary का कहना है। लेकिन आप समझिए कि Dalit समुदाय को पटना में जुटाया जाएगा, ना सिर्फ जुटाया जाएगा, एक बड़ी रैली की जानी है। इसे हो सकता है कि खुद nitish kumar संबोधित करें, nitish kumar उस पर बात करें। इसके अलावा दलितों के पहले मतलब जो हालात थे 2005 के पहले और आज जो जिस परिस्थिति में Dalit है, इस बात को भी nitish kumar उस मंच से कह सकते हैं, जिसका अब तारीख जो है वो 26 नवंबर तय किया गया है। मतलब 26 नवंबर को पटना के वेटनरी ग्राउंड में एक बड़ा भीम संसद यानी दलितों का एक मंच तैयार किया जाएगा, जहां से nitish kumar दलितों के हितैषी के रूप में खुद को दिखा सकते हैं। अब बीजेपी की अगर हम बात करें तो वहां पर मुस्लिम और यादव वोट को साधने के लिए दो नेताओं को इसकी जिम्मेदारी दी गई है। पहला नाम nityanand rai का है, जो यादव जाति से आते हैं, यादव समाज से आते हैं, और दूसरा नाम Shahnawaj हुसैन का है। जी हाँ, Shahnawaj हुसैन जो कि अभी पिछले साल तक bihar के उद्योग मंत्री हुआ करते थे, अल्पसंख्यक समाज से हैं और वो इकलौते नेता हैं जो कभी किशनगंज से सांसद बने हैं। तो एक बड़ी जिम्मेदारी जो है वो Shahnawaj हुसैन और nityanand rai को दी गई है। अब देखिए, 32% के आसपास bihar में एमओआई समीकरण की आबादी है, जो जातीय जनगणना की रिपोर्ट में सामने आई है। उसमें कुछ प्रतिशत भी अगर बीजेपी तोड़ने में सफल हो जा रही है तो ये एक बड़ा सेटबैक आरजेडी को लग सकता है। और इसका जो निर्देश है वो दिल्ली से आया है कि bihar में छठ के बाद यानी 20 नवंबर के बाद जिस तरीके से JDU भीम संसद का आयोजन कर रही है, उसी तर्ज पर या उससे बड़े स्तर पर आप कहिए, ये मुस्लिम और यादवों का एक संसद यानी एक मंच, एक कहीं कार्यक्रम जो है, एक रैली जो है वो आयोजित बीजेपी करेगी, जो खुद में अप्रत्याशित है। आप समझिए, बीजेपी कभी भी मुसलमान और यादवों के लिए कोई अलग से रैली अभी तक तो bihar में नहीं की है। सभी जातियों के लिए किया जाता है, लेकिन MY के लिए नहीं किया गया, यानी माई समीकरण के लिए नहीं किया गया। लेकिन 2024 लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी nityanand rai और Shahnawaj हुसैन के मार्फत bihar में मुस्लिम और यादवों के वोट बैंक को साधने के लिए एक बड़ा रैली जो है वो करने जा रहा है। और इसका हो सकता है कि 5 तारीख को जो अमित शाह का bihar दौरा है उसमें इस बात का ऐलान भी कर दिया जाए। लेकिन पार्टी जो है, जो बीजेपी है, वो अपने स्तर से जमीन पर इस पर अब काम करना शुरू कर दी है। अगर पसमांदा मुसलमानों की बात करें, जिसके, जिसका पूरा वोट बैंक bihar में करीब करीब अगर 17% मुसलमान है तो उसमें 12 से 13% के आसपास पसमांदा मुसलमान हैं, जो आज विकल्प तलाश रहे हैं। विकल्प इसलिए तलाश रहे हैं क्योंकि 2005 के पहले वे लालू के साथ रहे और 2005 के बाद वे nitish kumar के साथ चले गए। लेकिन 2020 विधानसभा चुनाव में उनका मिथ जो है, उनका जो एक मोह था, वो भंग होता है nitish kumar से, ओवैसी के साथ वो कनेक्ट होने लगते हैं। और अब बीजेपी वही जो पसमांदा मुसलमान का वोट बैंक है, बड़ा वोट बैंक है, उस पर नजर बनाई। और आप अगर गौर करते होंगे तो नरेंद्र मोदी भी पसमांदा शब्द का प्रयोग bihar आने पर जरूर करते हैं, अमित शाह भी करते हैं और बीजेपी के कई नेता करते हैं। पसमांदा मुसलमानों के साथ सबसे बड़ा जो समस्या है वो विकल्प का है। 2005 में जब रामविलास पासवान ने वो शर्त रखा था कि मुस्लिम सीएम बनाना होगा, लालू उस पर तैयार नहीं होते हैं। उसके बाद से ही पसमांदा नीतीश के साथ चले जाते हैं, नीतीश उनको आरक्षण भी देते हैं, लेकिन बार बार जो दल बदलने की नीति nitish kumar की रही, कभी बीजेपी कभी आरजेडी, इसके चलते पसमांदा उनसे भी 2020 में खिसक चुके हैं। तो भीम संसद JDU ऑर्गेनाइज करा रही है और मुस्लिम यादव संसद बीजेपी ऑर्गेनाइज करा रही है। कुल मिलाकर bihar के ये बावन प्रतिशत वोट शेयर है, बत्तीस प्रतिशत माई समीकरण और बीस प्रतिशत के आसपास जो Dalit वोट तबका है। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।